नमस्कार, myself doctor K S Meena, department of chemistry, MLB government college Bhilwara. आज का हमारा जो नया टॉपिक जो स्टार्ट कर रहे हैं हम वो लोग हैं वो है Air Pollution. Air Pollution की एक सीरीज ऑफ लेक्चर है कि क्या क्या Air Pollution किससे कहते हैं, उसकी डेफिनेशन क्या है, उसमें क्या क्या कंपोनेंट्स इनबिल्ट होते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Air Pollution. तो डेफिनेशन की जैसे बात की जाती है तो excessive concentration of foreign matters, foreign matters जो है excessive concentration in the air which adversely affect the well being the individuals और causes damage to the property. ये अगर कहीं भी देखने को मिल रहा है इस तरह का जो भी देख रहा है, that is the causes of Air Pollution. या आगे हम इसको डिफाइन कर पाते हैं कि Air Pollution is defined as the presence of the unwanted और undesirable foreign particles and gases in which air in which air in which air, uh, in which the जिसको बोलते हैं in which the air and may adverse effect to the human beings, plants, animals, vegetable and important structures. अगर किसी फिजिकल स्ट्रक्चर को भी डैमेज कर रहा है तो that is a part of pollution. और उसको हम बोलते हैं कि जो स्ट्रक्चर को डैमेज करने वाले हैं उन्हें कहा जाता है पॉल्वेंट्स। क्या कहते हैं? Polluents. Any substance present in the environment is harmful concentration which adversely affect या alters the environment by damaging the growth rate of the species and, and by the interfering which the food chain or is toxic, affect the health, comfort and property etc. is considered as a polluent. जो भी किसी जीव को प्रभावित करता है, ग्रोथ रेट को, उसके स्पीसीज को, उसकी हेल्थ को, उसके कंफर्ट को, कोई प्रॉपर्टी को, तो भी डिफाइन अगर कोई प्रभावित कर रहा है तो उसको हम बोलते हैं ये वो क्या है, पॉल्वेंट है। कंपोजिशन ऑफ द एयर की बात करें तो सबसे ज्यादा नाइट्रोजन होती है, फिर ऑक्सीजन होती है, नाइट्रोजन 78% होती है, 20.94 माने 21% के आसपास होती है, आर्गन होती है 0.934 होती है, कार्बन डाइऑक्साइड होती है, नायोन, मेथेन और माने कि मेजर अमाउंट में ये गैसेस हमारे को जो एयर कंपोजिशन है, अगर इस कंपोजिशन को कोई चेंजेज हो जाता है, मानी कंपोजिशन डिफर हो गया इस कंपोजिशन से, तो that is causes Air Pollution. Atmosphere and its structure, atmosphere की बात करें तो ये एटमॉस्फेयर क्या, हमारे चारों तरफ जो, जो गैसेस का गोला दिखाई दे रहा है, ये जो भी है उसको हम एटमॉस्फेयर कहते हैं। अलग अलग troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere, exosphere के रूप में हम इसको डिवाइड करते हैं। तो सबसे पहले एटमॉस्फेयर क्या, the gases layer surrounding the earth is known as atmosphere. जो गैस की लहर बनी हुई है हमारे चारों तरफ है, जो अर्थ के ऊपर, उसको हम बोलते हैं atmosphere. Atmosphere is a life supporting मटेरियल या सराउंडिंग टू the अर्थ, ये लाइफ सपोर्टिंग, इसके द्वारा जीवन संभव नहीं है। The atmosphere surrounding the earth 700 kilometre तक ये फैला हुआ है। जिसको फिर आगे सब डिवाइडेड कर रखा है अलग अलग ग्रुप में, जिसको मैंने अभी नाम दिया आपको ट्रोपोस्फेयर, स्टेनोस्फेयर, मीजोस्फेयर, थर्मोस्फेयर और एक्सोस्फेयर। सबसे पहले ट्रोपोस्फेयर की बात करें तो जीरो से लेकर मानी अर्थ स्पेस से, अर्थ की सरफेस से जीरो से 12 किलोमीटर तक का जो आ, हम इसको स्पेरोमीटर बोलते हैं, वो उसको बोलते हैं ट्रोपोस्फेयर। ये contain 75% of the gases in the atmosphere. This is where the life and weather occurs. यहाँ पर जीवन है, ये जीरो से 12 किलोमीटर में ही जीवन है, इसलिए इसको ट्रोपोस्फेयर में जो 75% गैसेस यहाँ पर मिलती है। दूसरा ट्रोपोस्फेयर में, दूसरा आता है स्टेनोस्फेयर जो 12 से 50, अगले 12 से 50 जो लेयर है, it is a ozone layer भी है वहां पर। Ozone act as a shielding of the earth surface, ultraviolet radiations को रोककर हमारी अर्थ की रक्षा करती है। वो जो बात हम करते हैं वो कहाँ मिलेगी हमारे को, स्टेरोस्फेयर में मिलेगी। मीजोस्फेयर की बात करते हैं और तो वह है 50 से 80 किलोमीटर। 50 से 80 किलोमीटर में जो जिसको कोलेस्ट रीजन मानी ठंडा है, ये coldest region of the atmosphere, this layer protect the earth from the meteoroids and they burn up the area. मानी हमारी जो मीजोस्फेयर में टेम्परेचर कंट्रोल होता है उसकी वजह से हमारे सर की जो रेडियस ज्यादा टेम्परेचर जो अर्थ की जो रेडिएशंस पहुंचती है उनका टेम्परेचर कट हो जाता है, मानी उतना टेम्परेचर हमारे पास रहता नहीं है। Thermosphere 80 kilometre and above, this air is very thin in the regions, जिसको thermosphere mean hot sphere, heat sphere भी बोल सकते हैं इसको। इस the temperature is very high in this region, temperature बहुत ज्यादा हाई होता है इस रीजन में, इसलिए कोई चीज दा। तो इस रीजन को हम फिर दो रीजन्स में हम जनरली डिवाइड करते हैं, आइनोस्फीयर और एक्सोस्फीयर। तो ionosphere, this is layer part of the thermosphere, it's extend is 80 से लेकर 550 किलोमीटर तक तो हम बोलते हैं ionosphere. This layer generally help to the radio communication, जितने भी हमारे रेडियो कम्युनिकेशंस के काम होते हैं जिसमें रेडिएशंस के सैटेलाइट्स के द्वारा हम टेलीकम्युनिकेशन का काम कर पाते हैं, वो आइनोस्फीयर में ही होता है। एक्सोस्फीयर, इसके बाद behind then upper part of the thermosphere, the extend from 550 मानी 550 किलोमीटर से ऊपर का जितना भी है उसको हम बोलते हैं exosphere. Air is very thin there, it is the area of static orbit of the earth. ये सैटेलाइट्स वगैरह जितने भी हमारे को यहाँ पर मिलेंगे वो एक्सोस्फीयर में ही देखने को मिलेंगे कि यहीं पे हम लॉन्चिंग, चाहे आर्टिफिशियल हो चाहे नेचुरल सैटेलाइट हो, वो एक्सोस्फीयर में ही देखने को मिलेंगे।
Structure of the atmosphere, ये स्ट्रक्चर हो गया हमारा थर्मो, स्टेरो, मीजो एंड थर्मोस्फीयर। इस तरह से टेम्परेचर मतलब इसके अकॉर्डिंग जैसे जैसे हम बात करते हैं ऊपर की तरफ जाते हैं तो गैसों की जो क्वांटिटी है वो कम होती जाती है। Major source of Air Pollution, अब कहाँ से हो गया भाई Air Pollution? पूरी अर्थ जो चारों तरफ हम देख रहे हैं ये सब रीजन्स है। एग्रीकल्चर ले लीजिए, biological, solid, liquid, gas, ground water, human health, aquatic ecosystem, ये सब एक चेन बनी हुई है जिसके सोर्स है, ट्रांसपोर्ट है और रिमूवल है। इन सब में आपस में जब कॉम्बिनेशन जब तक बराबर बना हुआ है जब तक तो एयर का पॉल्यूशन नहीं है, और ये ये जैसे ही इफ, uh, इनका इम्बेलेंस होता है that is affect human health and animals and biodiversity का लॉस होगा। तो major source of Air Pollution की बात करें तो natural source, the natural source is Air Pollution is volcanic, जिसको बोल सकते हैं कि यहाँ पर क्या गैसों का मिश्रण हो गया, रिलीजिंग the poisonous gas निकलती है, जैसे SO2 है, H2S है, CO है, फॉरेस्ट फायर है, नेचुरल ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक डिक्लाइन है, पोलन ग्रेन्स है, बाउल है, डस्ट है। Among these pollen grains are the important because it causes the allergic reaction in for individual. सबसे बड़ी प्रॉब्लम है ना आज की तारीख में हेल्थ में तो एलर्जी प्रॉब्लम है, पोलन ग्रेन्स की प्रॉब्लम है। तो ये Air Pollution का बड़ा रीजन है और डॉक्टर्स के लिए भी आज की तारीख में भी ये एक बड़ा बड़ा चैलेंजिंग बना ग्रुप बना हुआ है। ये देखिए इस तरह का जितना भी जब भी समुद्र में निकलेगा, लावा निकलेगा, चाहे ज्वालामुखी, भूकंप, ये जीव है, ये सब जो कौन पहुंचाते हैं, Air Pollution का सोर्स है। एंथ्रोपोजेनिक सोर्स जो हमारे द्वारा डेवलप्ड किए गए, रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन, the industry को जैसे जैसे हम प्लम और पेपर इंडस्ट्री बढ़ रही है, केमिकल इंडस्ट्री बढ़ रही है, meteorological industry, plant, refinery and are responsible for the air pollution. The most common air pollution polluents are CO2, SO2, CO, NO, H2S, etc. अब आता है ट्रांसपोर्टेशन, तो ऑटोमोबाइल इनहेंस रिलीज स्मोक, कोई भी व्हीकल जब रोड पे चलेगा तो कुछ ना कुछ स्मोक रिलीज करेगा। This smoke is resulting the impact combustion या incomplete composition of the carbo carbonates matter. This is called as CO or CO2, hydrocarbon, CO, CO2, carbon monoxide, carbon dioxide और हाइड्रोकार्बन का जो सोर्स है, बड़ा सोर्स है, वो है ट्रांसपोर्टेशन। तो ये एंथ्रोपोजेनिक सोर्स है। Burning of the fossils fuel fire, हम जला देते हैं चीजों को। Convincing source of the energy for the wood है, कोल है, फसल्स फ्यूल है, bio, bio product of the fossils fuel nothing but causing <clears throat> ये CO, CH4, methane, SO2, NOx। जब भी कोई बर्निंग होगी तो NOx वहां पर निकलेगा, नाइट्रोजन के ऑक्साइड निकलेंगे निकलेंगे जो पॉइजनस है। डिफॉरेस्टेशन, बैलेंस ऑफ हमारी अर्थ के ऊपर O2 और CO2 का जो बैलेंस बनाने वाला एक ही जो देवता है जिसको हम बोलते हैं फॉरेस्ट, जिसको बोल सकते हैं प्लांट, वो जो है वो डिफॉरेस्टेशन के कारण क्या हो रहा है कि वो इम्बेलेंस हो रहा है। इम्बेलेंस होने के कारण मानी CO2 की मात्रा बढ़ रही है, O2 की मात्रा कम, कम हो रही है। इसका बड़ा रीजन निकल गया था डिफॉरेस्टेशन।
इंक्रीज ऑफ पॉपुलेशन, हमारी ये पॉपुलेशन भी साथ में बढ़ गई। And increase of population leads to the global warming, emission of the greenhouse gases. <clears throat> It also contribute to loss of the forest cover and loss of the wildlife. <clears throat> Population जैसे जैसे बढ़ रही है तो हम रैपिड ग्रोथ हो तो पॉपुलेशन, अर्बनाइजेशन, इंडस्ट्रियलाइजेशन भी बढ़ रहा है, उस कारण से हमारे को यहाँ देख रहे हैं कि फॉरेस्ट कट हो रहा है, लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी हो रही है। एग्रीकल्चर एक्टिविटी, हम ज्यादा से ज्यादा पैदा लेना चाहते हैं। Various pesticide, insecticides are used to the agriculture purpose, they causes the air pollution. Radioactive, nuclear reaction, nuclear weapons testing contribute towards the nuclear pollution. Nuclear pollution is a very harmful to man, animals and vegetable. सबके लिए देखो ये भीड़ का हिस्सा, ये पॉपुलेशन बढ़ गई हमारे, सील्डिंग कल्टीवेशन हम बढ़ा दिया, बहुत ज्यादा केमिकल्स का यूज करके हम फसल पैदा कर रहे हैं, ये हमारे पास रेडियो एक्टिव फॉलआउट्स, इसकी वजह से हमारे पास में Air Pollution बढ़ रहा है। एंथ्रोपोजेनिक सोर्स हो गया, increase of population, agriculture activity, radioactive weapon. Classification of the air pollution, polluents को क्लासिफाइड कैसे करें? Air polluents are broadly classified in according to the origin, दूसरा होता है according to the chemical composition और according to the state of matter, वो किस तरह किस अवस्था में हमारे पास है। सबसे पहले बात करें तो origin, according to the origin, origin के हिसाब से बात करें तो प्राइमरी पॉल्वेंट्स और सेकेंडरी पॉल्वेंट्स। प्राइमरी पॉल्वेंट्स में are those which are the directly emitted from the identified source, उसका सोर्स पता है। These polluents can emit directly to the atmosphere. जिस चीज को बात करेगी ये जैसे amendment of age water quality standards दे रखा है कि इतनी सल्फर डाइऑक्साइड होनी चाहिए, इतना एनॉक्स होना चाहिए, इतना टी एस पी एम होना चाहिए, इतना आर पी एम होना चाहिए, इतना लेड होना चाहिए, ये स्टैंडर्ड टेबल है। क्लासिफिकेशन ऑफ द पॉल्वेंट्स की बात करें तो बेसिस ऑफ द ओरिजिन जो हमने बात कर दी, structure of the primary secondary. तो ओरिजिन के बारे में बात कर रहे हैं तो ये पर्टिकुलरली मैटर्स है। क्या क्या है इसमें प्राइमरी में? Particular matter, oxide of sulphur, sulphur के ऑक्साइड है, oxide of nitrogen, carbon monoxide और रेडियोएक्टिव पॉल्यूशन, ये प्राइमरी सोर्स है। सेकेंडरी सोर्स की बात करें तो ओजोन, फॉर्मेल्डिहाइड, फोटोकेमिकल स्मॉग और P A N, peroxy nitrate, oxyl nitrate, ये हमारे सेकेंडरी सोर्स है। तो इनके द्वारा हम पॉल्यूशन पढ़ रहा है। Classification based on the states of matter, gases, gases air pollution और particularly air pollution. Gases air pollution माने गैस उसका पार्ट, गैस में carbon monoxide, carbon dioxide, nitrogen oxide, sulphur oxide और हाइड्रोकार्बन, ये इसके बड़े इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं। जब भी पार्टिकल्स की बात करें तो जिसमें कण होता है, कोई इनको पार्टिकल्स होगा, they may liquid, solid particles may be identified with the size है इसकी, larger than 0.002 microns but smaller than 500 microns के, के बीच का जो साइज होगी उसकी वजह डस्ट है, बड़ा पार्ट है डस्ट, स्मॉग इसकी साइज हमने दे रखी है, मिस्ट, फॉग, फ्यूम, आइस और स्प्रे। ये अलग अलग साइज के अकॉर्डिंग ये हमारे पास में कौन से पॉल्वेंट है, ये polluent particularly air pollutants. Based on the environment, indoor air pollution, outdoor air pollution. Indoor कौन सा, जो अंदर हो रहा है। इंडोर एयर पोल्यूशन वाला मैं तो घर से बाहर भी नहीं निकला, मेरे को फिर भी छींके आने लग गई या मेरे को एयर एलर्जिक प्रॉब्लम हो गई, तो ये इंडोर पॉल्यूशन है। Cleaning agent, mosquito replacement, pesticide, smoke, gas and gas stove, ये जितने भी है ये इंडोर एयर पॉल्यूएंट्स है। आउटडोर की बात करें तो ऑटोमोबाइल, बाहर गए तो गाड़ियां चल रही, इंडस्ट्री, माइनिंग और natural emission from decaying matter और एनिमल्स, <clears throat> ये आउटडोर Air Pollution का पार्ट है। इसको बात करें दूसरा सोर्स ऑफ की ओरिजिन क्या था, नेचुरल और मैन मेड। नेचुरल कौन है, एटमॉस्फेरिक रिएक्शन जितने भी चल रही है उससे होता है। वोल्केनिक, फॉरेस्ट राइप फायर जो होती है, डस्ट है, salt spray from oceans, micro organism, radioactive substance, ये नेचुरल सब्सटेंस है। Man made, combustion of fuel हम जलाएंगे, automobile, in exhibit industry, thermal and nuclear power plants, agriculture activities, construction material, system of sanitation, mining, nuclear explosion, aircraft, waste water treatment plants, ये सब मैन मेड सोर्स है। Main major Air Pollution substance की बात करें, अब ये तो हो गया कि सोर्स क्या है, आखिर घूम फिर के ये क्या है, क्या सोर्स क्या है इसके। तो सबसे पहले आता है oxide of nitrogen, NOx, nitrogen के oxide. Oxide of nitrogen including four gases compound, जिसमें हम कहते हैं nitric oxide, nitrogen dioxide, nitrous oxide और नाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड, मानी NO, NO2, N, N और N2O5। ये बेसिक केमिस्ट्री के जो कंपोनेंट्स माने जाते हैं in Air Pollution। Nitric NO और nitrogen dioxide as the prime primary concerned, the source of this pollution industrial process, automobile exhibition. Hydrocarbon, organic compounds containing only carbon and hydrogen are classified into the hydrocarbon. There are two types, aliphatic और aromatic. Aliphatic जिसमें aromatic जिसमें कि वुमेन्स एरोमा, एरोमा जिसमें एरोमेटिक जिसमें नेचुरल स्मेल है। Hydrocarbon present in the atmosphere, in the atmosphere, in the atmosphere for both the natural and man-made source, दोनों सोर्स से मिलेगा। The major source of hydrocarbon is burning gasoline and industrial process. जब भी कोई पदार्थ जलेगा, गैसोलीन वगैरह जो जलेंगे, उसके द्वारा मैन मेड सोर्स है, मेजर सोर्स है। Effect of the some common air pollutants, effect of the humans पे क्या इफेक्ट पड़ा कि पर्टिकुलरली मैटर में effect on humans, the pollutants is size less than 1 microns causes the lungs damage. जो वो साइज इसकी देखिए, वो जो पर्टिकुलर पार्ट्स है, absolute fibre causes cancer, lead from the automobile exemption effect causes brain, it's causes cerebral respiratory disease, silica, arsenic, dust cancer, dust causes cancer. बढ़िया बढ़िया नाम और बढ़िया बढ़िया बीमारियां हैं इनकी।
Effect of the air pollution on the humans, ये सारी बीमारियाँ देखने को मिल रही है। सारे लंग्स की हो रही है, कोई क्या रेस्पिरेटरी ग्रोथ, रेस्पिरेटरी कैंसर, अलग अलग डिजीज के रूप में। इफेक्ट ऑन प्लांट्स, अब प्लांट पे क्या करेंगे, decomposition of a particularly matter containing the toxic metal effect of the growth of the plant. Plant की ग्रोथ को रोक देते हैं। Particularly matter can after decomposition on plant leaf block stomata, अलग अलग धब्बे धब्बे जैसे बन जाएँगे, रिड्यूस प्लांट ग्रोथ, क्योंकि स्टोमेटा खत्म हो जाएँगे, स्टोमेटा खत्म होंगे, फोटोसिंथेसिस नहीं होगा। Particularly matter which acid rain reduce the pH, soil which make the unfertility, और वहाँ क्लोरोफिल खत्म हो जाएगा, फोटोसिंथेसिस नहीं होगा, प्लांट की ग्रोथ खत्म हो जाएगी। मटेरियल देखिए, ऐसा नहीं है कि ये जिंदा चीजों को प्रभावित कर रहे हैं, मरी हुई चीजों माने कि डेड मटेरियल, स्टैंडिंग मटेरियल्स को भी ले रहे हैं। The particular matter causes the damage of building, corrosion हो रहा है, causes of the pointed surface particularly इसमें कुछ दिनों पहले एक भारत सरकार ने चिंता की, न्यायालय भी चिंता कर रहे हैं कि हमारे ताजमहल की चमक खत्म हो रही है। उसका कारण माना गया मथुरा, मथुरा रिफाइनरी से निकलने वाली SO2 gas, उसके कारण चमक खत्म हो रही है। तो ये हमारे मटेरियल्स को भी खत्म करते हैं। कार्बन मोनोऑक्साइड की बात करें तो effect of the humans, carbon monoxide क्या सबसे बड़ा high concentration can be causes to death, क्योंकि ये हीमोग्लोबिन के साथ मिलकर combine to the CO in haemoglobin carboxy haemoglobin बना लेती है और ऑक्सीजन को कैरिंग जो होता है उसको खत्म कर देती है, और कैरिंग जब खत्म हो जाएगा तो डेथ का बड़ा रीजन बनता है। The concentration of 100 ppm people enhance diesel and head attack, heart attack जिसको बोलते हैं, इस तरह की चीजें देखने को मिलती है, बीमारी देखने को मिलती है। स्मोक 400 से 500 ppm percentage तो कार्बन ब्लड में मिक्स हो जाएगा, या कंसंट्रेशन ऑफ 750 से ऊपर बढ़ गई तो इसका ये अलग अलग इसकी कंसंट्रेशन अलग अलग इफेक्ट हमारे को दिखाती है। इफेक्ट ऑन प्लांट, सीओ की जब भी मात्रा बढ़ जाएगी, रिड्यूस नाइट्रोजन फिक्सिंग खत्म कर देगी bacteria which is the plant growth, plant की ग्रोथ कम हो जाएगी नाइट्रोजन फिक्सिंग कम होने से। High concentration of causes leaf drop, reduce size and leaf of agent, leaf की साइज में डिफरेंस है। Effect of material, carbon monoxide appear to have no determined effect on the material पे कार्बन मोनोऑक्साइड का डायरेक्ट इफेक्ट अभी नहीं देखा गया। ऑक्साइड ऑफ सल्फर, सल्फर के ऑक्साइड की बात, effect of the human health पे, in case of initial eyes और रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट देख, में डिजीज देखने को मिलेगी। Increase of SO2 concentration in atmosphere में lead to the lungs cancer, SO2 the outstroke breathing के ऊपर नुकसान कर रही है। SO2 leads to the formation H2SO4 के साथ मिलकर एसिड रेन का रीजन बन रही है। Effect on plant, low concentration of long period में causes the dechlorination of the leaf. Dechlorination का मतलब, हाँ, उसमें से क्लोरोफिल खत्म हो गया। SO2 affect the growth of plant at high concentration, the leaf tissue can damage, tissue को खत्म कर दे। H two S H two S O four extremely toxic in plant to the soil infertility का बड़ा रीजन आता है। दूसरा आता है effect on material, the sulphuric acid will attack the building materials containing carbonates, this will be form CSO4, SO4 gets easily away from living और decolored surface. Paper absorb SO2 absorb कर लेगा, एब्जॉर्ब करने की लॉस ऑफ द इस स्ट्रेंथ और फिक्सेबिलिटी को खत्म कर देगा। Strength oxide of nitrogen, effect of human health, nitrogen की बात करें, एनॉक्स की बात करें, nitric oxide reduce the oxygen carrying capacity of the blood, oxygen carrying capacity कम कर देगा। Nitrogen dioxide causes the limitants of the lungs को करेगा। High level of NOx causes the phenomena lungs cancer, ये डिजीज को करेगा। एनॉक्स कारण रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम का, डाइजेस्टिव प्रॉब्लम का, नर्वस सिस्टम का बड़ा रीजन बनता है। Extreme damage human health, effect of vegetation, NOx की बात करें तो nitrogen in primary pole damage the plant tissue को खत्म कर देगा। High concentration NO causes the damage of the leaves को खत्म करेगा। Secondary pollutants such as smog, O3 main भी damage the vegetation. Effect on material, nitric acid causes corrosion, corrosion का बड़ा रीजन मेटल सरफेस को ऊपर ये ज्यादा इफेक्ट करता है। NO2 finds colour to the cloth, NO, NO2 causes creaking of the rubber, ये बड़ा रीजन इसका देखने को मिलता है। हाइड्रोकार्बन की बात करें, effect of human health, aromatic hydrocarbon can be leads to the cancer, कारण है कैंसर का रीजन का बनता है। इन ह्यूमंस तो hydrocarbon can infect respiratory tract, methane tract is, uh, human beings, most of the hydrocarbon is carcinogenic to lungs. Effect on vegetation, hydrocarbon affect the plant growth, decolorization of leaf, वही जो प्लांट ग्रोथ का reason. Effect of material, it is the decolorization of material, उसका कलर खत्म कर देंगे, नेचुरल कलर शाइनिंग को खत्म कर देंगे। Material became the less elastic to more brittle, actually उसकी सुंदरता को खत्म करने का बड़ा रीजन होता है। रेडियोएक्टिव कंपाउंड, यूरेनियम, थोरियम की बात की जाती है, ये भी हमारे इस पॉल्यूशन का बड़ा पार्ट होते हैं। एसिड रेन जो निकल के आती है, एसिड रेन जो पार्ट बनता है वो इसी पॉल्यूशन की वजह से बनता है। धन्यवाद।